दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप बहुत ही अच्छे हैं और अपने अपने परिवार का इस ग्लोबल पैंडेमिक बहुत अच्छे से ख्याल रख रहे हैं। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अब तक मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो क्या किया है दोस्तों, जाइए ना प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपसे बहुत इंपॉर्टेंट बात करने वाला हूँ, स्पेशली जो न्यू कमर्स जो आने वाले हैं कनाडा किसी भी काइंड ऑफ वीज़ा के लिए, उनके लिए ये बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, कनाडा में इस मंथ की inflation rate six point seven percent है, जो नाइनटीन नाइन्टी वन के बाद पहली बार इतनी ज़्यादा आई है। तो दोस्तों, ये एक बिल्कुल ही आ, अच्छी सिचुएशन नहीं है, बिल्कुल ही अच्छी नहीं है, क्योंकि आ, जैसा कि आप देख रहे हैं तो ऐसे में मतलब महंगाई तो भाई चरम पर है, हर चीज़ महंगी हो चुकी है। गैस तो भाई आज सुबह मैं देखा था गैस स्टेशन पे वन एटी फाइव के अराउंड थी। My God, मुझे रोना आ रहा था यार। लास्ट ईयर ये seventy five eighty dollar eighty cents थे, आज वन एटी फाइव सेंट्स हो गए। कैसे भाई? अब मार्केट में जाइए, कुछ भी खरीद लीजिए, छोटी से छोटी चीज़ सबके प्राइस में आपको अच्छी खासी डिफरेंस दिख जाएगी। और ये हो रहा है, मैं खुद ये देख रहा हूँ हर जगह। और मैं मैंने कोई कुछ नहीं कर सकता, मैं दुकान वाले को भी ब्लेम नहीं कर सकता, उसकी क्या गलती है भाई, जैसा प्राइस है उसको वैसे ही ना बेचना पड़ेगा। तो ऐसे में लोगों को बहुत सारे एडजस्टमेंट करने पड़े। अगर आप आज के डेट में पब्लिक ट्रांसपोर्ट में जाइए, आपको ज़्यादा भीड़ दिखेगी। क्यों? लोग अब अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं। हाँ, आपको शायद अजीब लगे लेकिन ये बात सच है, लोग अब अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं बहुत ज़्यादा पर्सनल ट्रांसपोर्ट। अभी आप देखिए, कार्स महंगे हो चुके हैं, फर्नीचर महंगे हो चुके हैं, ग्रॉसरी महंगी हो चुकी है, हर चीज़ महंगी हो गई है दोस्तों। और और आपका जो वेज बढ़ता है, वो वेज बढ़ने का कनाडा में कितना स्टैंडर्ड बढ़ता है? टू टू थ्री परसेंट हर साल, राइट? तो आप सोचिए टू टू थ्री परसेंट आपका वेज बढ़े और महंगाई बढ़े सिक्स पॉइंट सेवन, तो <laughs> ये तो आपको समझ में आ ही गया है कि इसका क्या इम्पैक्ट हो रहा है। और ये हर जगह दिखाई दे रहा है दोस्तों। देख के बहुत ही बुरा लगता है, बहुत ही अजीब लगता है। सोचता हूँ कि मतलब कैसे इतना जल्दी इतना महंगा हो गया सब कुछ। कुछ ही महीने पहले की तो बात थी, सब कुछ मतलब कंट्रोल में था। वॉर से पहले हम लोग भी काफ़ी काफ़ी मतलब ऑप्टिमिस्टिक थे कि हाँ अब कोविड के रिस्ट्रिक्शंस कम हो रहे हैं, ज़िंदगी धीरे धीरे पटरी पर आएगी। अचानक से ये जो इन्फ्लेशन बढ़ा है दोस्तों, मतलब क्या बोलूँ दोस्तों मैं आपको कि मतलब अजीब लग रहा है दोस्तों कि ये कैसे ऐसे हो गया। खैर अब जो है सो है, अब इसमें हम लोग रहना तो यहीं पर है, इन्हीं के बीच है, इन्हीं के साथ रहना है। तो जो न्यू कमर्स आने वाले हैं दोस्तों, उनको मैं पहले से आपको वार्न कर दे रहा हूँ कि आप अच्छी बैकअप लेके आइए, अच्छी मतलब फाइनेंशियली खुद को स्टेबलाइज करके आइए, मतलब थोड़ा अपना बैकअप रखिए फाइनेंशियल, क्योंकि अगर चीज़ें और महंगी हुई तो उसका इम्पैक्ट आप पे बहुत ज़्यादा पड़ सकता है। और ऑलरेडी ये बहुत हद तक हो भी रहा है, क्योंकि जैसा कि मैं बाहर हर तरफ देख रहा हूँ तो रियल एस्टेट हुआ, बाकी सारी बिजनेसेस हुआ हैं, सब काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट हो रही है। अभी मैं ये आज न्यूज़ में देख रहा था कि जिस तरह से ये इन्फ्लेशन रेट हुआ है, may be bank bank of Canada को इंटरेस्ट रेट दोबारा बढ़ाना पड़े फिर से। ऑलरेडी दो बार इस साल बढ़ चुका है, इम्पैक्ट आप बाहर निकल के देख लीजिए क्या हो रहा है। ऐसे में अगर उन्होंने फिर से बढ़ाया ऐसे में तो क्या होगा, मैं घर खरीदना और महंगा हो जाएगा, फर्स्ट टाइम होम बायर्स के लिए और डिफ़िकल्ट होंगे, और क्या होगा भाई। तो यही बात है दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही मैं आपसे कहूँगा। लेकिन हालात अच्छे नहीं हैं महंगाई के मामले में कनाडा में, ये बिल्कुल सच है। पर एक आम आदमी के पर्सपेक्टिव से, एक आम आदमी जिसको कि हर चीज़ खरीदना पड़ता है, उसके पर्सपेक्टिव से आपको बता रहा हूँ। आगे आपकी मर्जी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।